नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube चैनल Karamveer में। वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा की तरफ से प्रैक्टिकल शिविर को लेकर सूचनाएं आ रही है। जो आज जो सूचना आई है वो रीजनल सेंटर अजमेर की तरफ से है। अब देखते हैं इस में क्या बताया गया है। एमए मनोविज्ञान के प्रायोगिक संपर्क शिविर एवं प्रायोगिक परीक्षा की सूचना, जिन्होंने प्रायोगिक शहर अजमेर चयन किया है। तो ये आपके जो एमए जो प्रीवियस ईयर है, जिनका जो M A P S Y M A मनोविज्ञान, जिसका M A P S Y zero पाँच कोड है, उन और जिनका जो जुलाई 2019, जनवरी 2020 और जुलाई 2020 एवं जनवरी 2021 में पंजीकृत और डिफ़ॉल्टर, यानी जिनके जो एक दो तीन चार सालों चार सत्र के जिनके एडमिशन्स है, यानी जिन्होंने फर्स्ट ईयर में एमए मनोविज्ञान रीजनल सेंटर अजमेर पे जिसने फर्स्ट ईयर में जुलाई उन्नीस में एडमिशन लिया था, वो उसके बाद दो जनवरी 2020 में एडमिशन लिया था वो भी, उसके बाद जुलाई 2020 में एडमिशन लिया था वो भी, और जनवरी 2021 में भी जिसने एमए मनोविज्ञान प्री में एडमिशन लिया है, और या इस इस दौरान जो बीच में कोई परीक्षा हुई है उसमें डिफ़ॉल्ट फॉर्म किसी के प्रैक्टिकल पेपर में भरा हुआ उसका प्रैक्टिकल पेपर बाकी है, तो वो आप दयानंद महाविद्यालय अजमेर ब्यावर रोड अजमेर में आपका जो 20 दिवसीय जो प्रायोगिक संपर्क शिविर वो स्टार्ट हो रहा है, वो तारीख है 22 सितंबर 2021 से। और दूसरा एमए मनोविज्ञान final paper code M A P S Y दस, जिनका एडमिशन जनवरी 2020 में जिसने प्रमोटिव फॉर्म सेकेंड ईयर के लिए भरा है, सेकेंड ईयर के लिए भरा है एमए मनोविज्ञान फाइनल के लिए, और जिसने एमए मनोविज्ञान फाइनल के लिए जुलाई 20 में भी भरा है, और या जिसने जनवरी 21 में भरा है और जो डिफ़ॉल्टर है वो वो भी इस प्रैक्टिकल शिविर में आ सकता है। और उनका जो प्रैक्टिकल शिविर होगा वो 13 अक्टूबर से शुरू होगा। और जिन विद्यार्थियों ने जो प्रायोगिक शहर या कहें या प्रैक्टिकल सिटी के अजमेर चुना चुना है, वे भी विद्यार्थी उपरोक्त पते पर संबंधित विभागाध्यक्ष से उपरोक्त तिथि को सुबह 11 बजे तक संपर्क करें। यानी कि दूसरे रीजनल सेंटर के विद्यार्थी जिन्होंने जो रीजनल सेंटर अजमेर चुना है तो वो भी इसमें पहुंच सकते हैं। जो ये समय दिया हुआ तो उस पहुंच सकते हैं। और इसमें आपकी जो 75% जो हाजिरी होती है यानी अटेंडेंस होती है वो अनिवार्य होती है, और इसके अभाव में आपको इसकी जो प्रैक्टिकल पेपर की जो परीक्षा होगी उसे वंचित रखा जा सकता है, जिसके कारण आपका जो रिजल्ट है वो भी अपूर्ण रह सकता है और जिसकी ज़िम्मेदारी स्वयं विद्यार्थी की होगी, ऐसा इसमें बताया गया है और ऐसा होता भी है। और जो प्रैक्टिकल शिविर है, जो प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले जो विद्यार्थी है वो अपना इसमें आने, जो शिविर में आने के लिए आपके पास जो एक मूल आईडी कार्ड जैसे आधार है, लाइसेंस, वोटर कार्ड जिसमें फ़ोटो लगा हुआ था वो आपके पास होना चाहिए। और ऐसे विद्यार्थी जो डिफ़ॉल्टर है परंतु उन्होंने पूर्व में डिफ़ॉल्टर फॉर्म नहीं भरा है, यानी किसी कारणवश वो उन्होंने नहीं भरा है, तो वेबसाइट पर जाकर एसेंशियल फॉर्म लिंक्स में जाकर डिफ़ॉल्ट फॉर्म फॉर्म आप प्रिंट आउट लें और बैंक चालान की कॉपी डाउनलोड कर फीस जमा करके आप इस शिविर से पूर्व में भी अपना जो डिफ़ॉल्ट फॉर्म वो भर सकते हो। यदि मान लो किसी कारणवश आप इसमें डिफ़ॉल्ट का फॉर्म नहीं भर पाए तो ऐसे विद्यार्थियों को परीक्षा जून 2021 में डिफ़ॉल्टर के रूप में फॉर्म भरना पड़ेगा और सम्मिलित भी किया जाएगा। तो ये अच्छी सुविधा है। और प्रायोगिक संपर्क शिविर एवं प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए आने जाने की जो ये सारी खर्च है वो विद्यार्थी खुद को वहन करनी होगी। और क्षेत्रीय केंद्र अजमेर से अन्य क्षेत्रीय केंद्र पर प्रायोगिक संपर्क शिविर और परीक्षा परीक्षा शहर परिवर्तन करने के लिए कोई एप्लीकेशन है जो नहीं ली जाएगी। और प्रायोगिक शिविर और समय सारणी में संशोधन करने का जो विश्वविद्यालय को अधिकार है, यानी कि इसमें थोड़ा बहुत अगर फेर बदल अगर हो सकता है तो ये यूनिवर्सिटी खुद करेगी, जिसकी सूचना दी जाएगी। तो अजमेर रीजनल सेंटर के लिए ये अच्छी खबर है। और जिन्होंने एमए मनोविज्ञान में एडमिशन लिया है जो इन सत्र के अंदर, जैसा इसे इस नोटिफिकेशन में बताया गया है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे मैं इस तरह का महत्वपूर्ण वीडियो बनेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।